Welcome back, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Indian army studio पर। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है, रोज शाम आठ बजे से पर लाइव क्लास लिया जाता है। तो आज भी आज के लाइव क्लास पर, और आज के लाइव क्लास पर भी हम लोग लेकर आ चुके मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन। तो देखो हमारे first question, question number one पे पूछा गया है, which is the most stable element of the atmosphere. जो वायुमंडल का सर्वाधिक तत्व कौन सा है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो हो जाता है वाटर वेपर, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। और अगर आपको पूछा जाए जो वायुमंडल में दोस्तों ये नाइट्रोजन कितना परसेंट है, देखो ये हो जाता है सेवेंटी एट परसेंट। और ऑक्सीजन कौन कितना होगा, तो देखो ऑक्सीजन हो जाता है ट्वेंटी वन परसेंट। और अगर आपको पूछा जाए जो ऑर्गन है ये कितने परसेंट है, तो देखो ऑर्गन हो जाता है zero point ninety three percent. और कार्बन डाइऑक्साइड, तो आप लोग जल्दी से लाइव से बताइए कार्बन डाइऑक्साइड कितना है। तो देखो जो एटमॉस्फेयर में दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड है वो हो जाता है zero point zero four percent, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे पूछा है which gas is found the most in the atmosphere. वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सा गैस मिलती है? मैंने जैसे कि आपको बताया जो नाइट्रोजन है दोस्तों वो अठहत्तर परसेंट मिलता है वायुमंडल में, यानी कि इसका आंसर हो जाता है कौन सा, ऑप्शन सी। और अगर आपको पूछा जाए जो ऑक्सीजन इसका संकेत क्या है, तो देखो हो जाता है ओ टू। और हाइड्रोजन का क्या होगा, तो देखो हाइड्रोजन का हो जाता है एच। और अगर आपको पूछा जाए नाइट्रोजन का क्या होगा, तो आपको बताना पड़ेगा जो नाइट्रोजन है दोस्तों से क्या होगा, तो देखो नाइट्रोजन का हो जाता है एट। आपको मालूम होगा नाइट्रोजन का जो परमाणु संख्या है वो हो जाता है सात। तो चले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे क्या पूछा है, इस पे पूछा है which is the largest amount of inert gas in the atmosphere. तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में अक्रिय जो गैस है ये कौन सी है, तो जल्दी से आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो वो गैस हो जाती है आर्गन। और आपको तो मालूम होगा जो बिजली के बल्ब है दोस्तों, जो बल्ब है इसमें आर्गन भरे हुए होते हैं। Next question, question number four. तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फोर पे पूछा है which of the following gas is responsible for the green house effect. आपको बताना पड़ेगा निम्नलिखित में से कौन सा गैस है दोस्तों जो ग्रीन हाउस के प्रभाव के लिए उत्तरदायी है, तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option B. Next question, question number five. तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फाइव पे पूछा है which gas of the atmosphere protects us from burning by the intense ray of the sun. सूरज की तीव्र किरण द्वारा जलने में जो वायुमंडल की कौन सा गैस ही हमारी रक्षा करता है, तो आपको बताना पड़ेगा ये कौन सी गैस रक्षा करता है। देखो वो रक्षा करता है ओजोन, यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे पूछा है What is the percentage of nitrogen in the air वायु में जो नाइट्रोजन का प्रतिशत वो कितना होता है? तो देखो, जो वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत है दोस्तों हो जाता है seventy eight point zero three यानी कि दोस्तों ये माना जाता है 78। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो देखो, हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन पे क्या पूछा है, इस पे पूछा गया है what is the main basis of dividing the atmosphere into layers like troposphere, stratosphere ETC. तो आपको बताना पड़ेगा वायुमंडल को क्षोभमंडल, समताप मंडल आदि परतों में दोस्तों जो विभाजित करने का मुख्य आधार क्या है। तो जल्दी से आप लाइक से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो, जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन है तापमान दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर देता है ऑप्शन है टेम्परेचर। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। तो देखो, हमारे क्वेश्चन नंबर एट पे पूछा है where is the highest density of the earth atmosphere. पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लाइक से बताइए। तो देखो, जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन है इन द ट्रोपोस्फियर बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो देखो, इस पे पूछा है which of the following is the largest lake in the world. निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा झील है? तो देखो, निम्नलिखित में से जो विश्व का सबसे बड़ा झील है वो जाता है कौन? हाँ, तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, यानी कि दोस्तों इसका जो आंसर हो जाता है ऑप्शन ए कैस्पियन सागर। तो देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन पर पूछा है which is the largest fresh water lake in the world. विश्व में जो सबसे बड़ी मीठे पानी का झील है कौन सा है? तो देखो, वो जाता है सुपीरियर, यानी कि जीरो इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। तो देखो, इस पे पूछा है was the prime minister of Britain at the time of the 1857 revolution. तो आपको बताना पड़ेगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो देखो, उस समय दोस्तों जो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था वो जाता है लॉर्ड पामर्स्टन, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। तो देखो, हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे पूछा है in which city did the first meeting of the Indian National Congress take place. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक शहर किस में हुई थी? तो आपको बताना पड़ेगा कौन से शहर में हुआ था। तो देखो, यह था मुंबई पर, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। तो देखो, इस पे पूछा है who among the following Congress leaders is called the great old man of India. निम्नलिखित में से कांग्रेस नेताओं में से किसको दोस्तों भारत का जो महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता था? तो देखो, यह कहा जाता था दादा भाई नौरोजी को, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर।
तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे पूछा है the Indian National Congress were formed during the tenure of which governor general किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनाई गई थी? तो देखो ये बनाई गई थी लॉर्ड डाफरिन के कार्यकाल कांग्रेस के द्वारा। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। तो देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे पूछा है name the first Indian selected in the Indian civil service ICS भारतीय सिविल सेवा में चुने जाने वाला प्रथम भारतीय का नाम क्या है? तो देखो वो प्रथम भारतीय का नाम हो जाता है सत्येंद्रनाथ टैगोर, यानी इसका आंसर हो जाता है option A. Next question question number sixteen. तो देखो इस पे पूछा है who was the founder of the Indian National Congress Indian National Congress की संस्थापक कौन है? तो देखो जिन्होंने इसका आंसर लाइव चैट पे ऑप्शन डी दिया वो बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, आप लोग नोट कर सकते हो। तो देखो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे पूछा है who is the known as the hermit of Shimla hermit of Shimla किसे कहा जाता था? आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लाइक कमेंट में बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से आपको बताना है। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर लाइव चैट पे ऑप्शन सी दिया बिल्कुल सही है दोस्तों, आप लोग ने बिल्कुल सही आंसर दिया, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। तो देखो इस पे पूछा है who was the first Indian who was elected to the British Parliament वो कौन सा प्रथम भारतीय था जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ था? तो देखो वो प्रथम भारतीय हो जाता है दादा भाई नौरोजी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को। तो देखो इस पे पूछा है who wrote the book a nation in the making आपको बताना पड़ेगा a nation in the making नाम पुस्तक किसने लिखा है? तो देखो ये पुस्तक लिखा था सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। तो देखो इस पे पूछा है who was the founder of the Indian Union भारतीय दोस्तों जो इसका जो संस्थापक है कौन है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका जो संस्थापक है कौन है। तो देखो ये भी हो जाता है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, यानी कि इस क्वेश्चन का भी आंसर हो जाता है Surendranath Banerjee. Next question question number one. तो देखो इस पे पूछा है who was the first president of independent India स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो देखो स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की ओर। तो देखो इस पे पूछा है which president of India died before completing his term Bharat के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा करने से पूर्व हो गई थी? तो देखो वो हो गई थी दोस्तों हमारे जाकिर हुसैन का, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option C. Next question question number twenty three. तो देखो इस पे पूछा है the total number of members nominate by the president to the Lok Sabha in the Rajya Sabha is राष्ट्रपति द्वारा जो लोकसभा राज्यसभा में मनोनीत सदस्य की कुल संख्या कितनी होती है? तो देखो जो राष्ट्रपति द्वारा दोस्तों मनोनीत किया जाता है वो दोस्तों संख्या हो जाती है बारह। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की ओर। तो देखो इस पे पूछा है The vice president is उपराष्ट्रपति है। तो देखो आपको बताना पड़ेगा द वाइस प्रेसिडेंट इज, जल्दी से आप से बताइए। तो देखो वो दोस्तों हो जाता है in a member of, not a member of parliament, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option D. Next question, question number twenty five. तो देखो इस पे क्या पूछा है, इस पे पूछा गया है what is the maximum age of the gate for the election of the president. राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की दोस्तों अधिकतम आयु कितनी होती है? तो देखो इसके लिए दोस्तों कोई सीमा नहीं होती, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे पूछा है who administered the oath of secrecy to the vice president. उपराष्ट्रपति के पद को गोपनीयता के शपथ कौन दिलाता है? तो देखो ये दिलाता है कौन? हाँ प्रेसिडेंट, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option A. Next question, question number twenty seven. तो देखो इस पे पूछा है to whom does the vice president address his resignation letter. उपराष्ट्रपति जो अपना त्यागपत्र है किसे संबोधित करता है? तो देखो यह किसे करता है, यह करता है प्रेसिडेंट को, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे पूछा है who was the first vice president of India. Bharat के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो प्रथम उपराष्ट्रपति है ये कौन थे? तो देखो ये जो थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे पूछा है by whom can the vice president of India be impeached. आपको बताना पड़ेगा भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? तो देखो ये लगाया जा सकता है राज्यसभा के द्वारा, यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, आप लोग नोट कर सकते हो। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी पे पूछा है the upper house of the Indian parliament is also known as. भारतीय संसद का ऊपरी सदन को डैश रूप में भी जाना जाता है। तो देखो यह जाना जाता है राज्यसभा में, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है प्लीज दोस्तों जाने से पहले वीडियो को लाइक करना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लेना। तब तक का बाय, जय हिंद जय।